Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
चौदह अप्रैल बाबा साहब का जन्मदिन या बाबा साहब का मरण दिन। जब हम ये कहते हैं कि बाबा साहब का जन्मदिन है या बाबा साहब का मरण दिन है, तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव Ambedkar के भक्तों के दिलों में छुरी चलती है। कैसा नालायक आदमी है, बाबा साहब के, महान बाबा साहब के जन्मदिन को मरण दिन बोल रहा है, इसको अकल नहीं है, इसके दिमाग खराब है, पागल हो गया है। बहुत सारी बातें भक्त लोग बोलेंगे, बोलना चाहिए। और जब तक बोलेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, जानेंगे नहीं, तब तक बात को पहचानेंगे भी नहीं। जन्म उत्सव जयंती मनाने का जो कारण है, वो कारण है कि किसी व्यक्ति विशेष ने अपना पूरा जीवन लगा के हमें इस लायक बनाया कि हमें आज सर उठाकर बात करने की तमीज़ है, हमारा स्वाभिमान बड़ा है, हम जी रहे हैं, तो हम उसका जन्म जयंती मनाते हैं। जयंती यानी जय होने की, जयती यानी जीतता है, जयंती माने जीतते हैं, जयती जयते जयंती। पर जीत कौन रहा है, कहाँ जीत रहे हैं, कैसे जीत रहे हैं, इस पर कोई चर्चा करने को तैयार नहीं है। सबने अपनी अपनी पर्चियां निकालनी है। साल में मजा आने वाला है, दारू की बोतल खुलेंगी, सामाजिक खर्चे से, चंदे से मीट मांस मदरा चलेगा, गाड़ियों में पेट्रोल भरे जाएंगे, टेंट वाला दस हज़ार का होगा तो तीस हज़ार का बताया जाएगा, खाने वाला दस हज़ार का होगा तो तीस हज़ार लगाए जा जाएंगे। लोग आए ना आए पर टेंट बहुत बड़ा लगेगा, कुर्सियाँ लगेंगी, फिर वहाँ नेतागिरी होगी। और इस बार तो छन के नेतागिरी होगी क्योंकि चुनाव भी है, तो डबल फंक्शन है, नेता भी बनना है और नेतागिरी भी होनी है, तो पैसा भी खूब बेकार जाएगा और बाबा साहब का मरण दिन भी खूब धूमधाम से मनेगा। कोई जयंती मरणती में, मरण दिन में कैसे बदल जाती है, इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण भारत में डॉक्टर Ambedkar की जयंती है। इससे बेहतर उदाहरण पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा कि हमारे लोग अपने ही महापुरुष की जयंती को कैसे मरणती में, मरने में, मरण दिन में बदल देते हैं। और शर्म नहीं आती उनको, और समझ नहीं आती, समझ तो है ही नहीं, शर्म भी नहीं आती। और धूमधाम से बाजे गाजे के साथ, शराब की गुटखा और नशा पता डांस के साथ खूब चारों तरफ डीजे वीजे लगा के खूब पैसा बहेगा और खूब दिमाग खराब होंगे। पर क्यों जयंती मनाते हैं, इसको कोई नेता बताने को तैयार नहीं है। क्यों हमें जयंती मनानी चाहिए, क्यों मनानी चाहिए इतने महापुरुष की, इसको कोई बताने को तैयार नहीं है। बताएगा तो पिटेगा, बहुत बुरी तरह से पिटेगा। वैसे तो नेताओं को पता ही नहीं है, उनको सिर्फ ये पता है चौदह अप्रैल आ रही है, अब डॉक्टर Ambedkar का फोटो लगाना है, पर्ची काटनी है, लोग भक्त हैं, पागल हैं, पैसा भी आएगा, नेतागिरी भी आएगी, हम चमकेंगे भी और कुछ ना कुछ टिकट शिकट मिल जाएगा।
दिल्ली के अंदर जितने भी लोग डॉक्टर Ambedkar का बैनर फोटो लगा के चिल्ला रहे थे अभी कल तक और गालियां बक रहे थे, बैलेट पेपर से आना चाहिए चुनाव, वोट का बहिष्कार करना चाहिए, ईवीएम का बहिष्कार करना चाहिए, वो सब लाइन में लग गए, टिकटों की लाइन में लग गए, टिकट भर रहे धनाधन धनाधन। और अब वही लोग कहेंगे कि वोट दो। अब कोई नहीं कहेगा कि ईवीएम में देना है। जो बाबा साहब की कह रहे थे कि संगठित होना है, वो सब अलग अलग होकर चुनाव लड़ेंगे। पर कोई कहने को सुनने को तैयार नहीं है समण संघ के अलावा। जयंती हम इसलिए मनाते हैं किसी व्यक्ति की, किसी महरूम की, किसी मरे हुए की, क्योंकि उसका कोई जन्मदिन मनाने का फायदा उसके लिए नहीं है। आप केक काटो या भीड़ इकट्ठी करो या भाषण दो, उस व्यक्ति को वो तो गया, उसे कुछ नहीं पता। जो व्यक्ति खत्म हो गया, खत्म हो गया, उसका विचार रह जाता है। तो हम जयंती अपने लिए मनाते हैं, उस व्यक्ति के सहारे अपने आप को मजबूत करते हैं, अपने परिवार को मजबूत करते हैं, अपने घर को मजबूत करते हैं, अपने संघ को मजबूत करते हैं, अपने संगठन को मजबूत करते हैं, अपने समुदाय को मजबूत करते हैं, अपने देश को मजबूत करते हैं। तो जयंती से मजबूत होना चाहिए। पर यहाँ तो जैसे जैसे जयंती मनाते जा रहे हैं वैसे वैसे हमारा परिवार टूट रहा है, हमारा संघ टूट रहा है, हमारे संगठनों के टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं, हमारे नेताओं की चिंदी चिंदी बिखर रही है, हमारा पैसा बर्बाद हो रहा है, हमारी नौकरियां चली गई, हमारे अधिकार चले गए, हमारा संविधान भी जा रहा है। पर जयंती मनाने वाले बेहोश बेहोश। 2 अप्रैल और 2022 को नागपुर के अंदर ये रेजोल्यूशन पास हुआ, ये प्रस्ताव पास हुआ। 700-800 थे लोग सारे, नागपुर के भी थे, बाहर के भी थे और चारों तरफ के थे, और उसमें संगी सारे थे कि एक शहर एक महापुरुष एक जयंती मनाएंगे हम। पर मनाने को तैयार नहीं कोई भी। साफ साफ बताया था कि जब हम जयंती मनाते हैं तो लोगों को अपना शक्ति का प्रदर्शन करते हैं, पर यहां तो अपनी कमजोरी का प्रदर्शन करने के लिए होड़ लगी पड़ी है। मेरी इस मोहल्ले में, मेरी इस मोहल्ले में, मेरी इस गली से, मेरी उस गली से, मेरी इस मैदान में, मेरी इस ऑडिटोरियम में, मेरी इस जगह, मेरी इस जगह, और तेरी से मेरी बड़ी और मेरी से तेरी छोटी। किस लिए जयंती मनाते हैं, किस लिए प्रदर्शन करते हैं? क्यों एक शहर में एक जयंती होनी चाहिए? ताकि सारे लोग एक साथ इकट्ठे हों और लोगों को लगे कि ये इतने लोग इकट्ठे हैं और इनके इकट्ठे होने का जो कारण है वो इनका महापुरुष है जिसके नाम पर ये इकट्ठे होते हैं। और होता क्या है कि ये लोग टूटे फटे हैं, बेवकूफ़ हैं, गधे हैं, ये अपने महापुरुष के टुकड़े टुकड़े करते हैं, ये शक्ति प्रदर्शन नहीं कर रहे, ये अपने कमजोरी का प्रदर्शन कर रहे हैं और गली गली में बिखरे हुए टूटे हुए। एक शहर में 25 25 30 30 और 40 40 और 50 50 और 200 200 जयंतियाँ एक दिन 14 अप्रैल को एक समय 10 बजे से लेकर बारह बजे तक लगती हैं।
किसको प्रदर्शन कर रहे हो, किसको डरा रहे हो, किसको समझा रहे हो? अरे जिसको डरा रहे हो, जिसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हो, वो तो मिठाइयाँ बांटता है। फिर टूटे, पिछले बार इस शहर में 200 लगी, अब के 225 लगी और 25 टुकड़े हो गए, मजा आ गया। जिंदगी में कभी नहीं उठ सकते। खूब इनको रौंदो, इनके गले काटो, इनकी औरतों की बलात्कार करो, कुछ भी करो, इनका कुछ नहीं होने वाला। टूटे फटे हुए लोगों का कुछ होता है क्या? टूटे फटे हुए लोगों का तो सिर्फ बलात्कार होता है, उनकी तो मर्डर होते हैं, उनकी तो जमीन जायदाद लुटती हैं, उनके तो पैसे लुटते हैं, उनके तो खलियान लुटते हैं, कुछ नहीं होता। तो मरण दिन मनाते हैं, मरण दिन बेहोश होके मरण दिन मनाते हैं और अक्ल नहीं। और ऐसे ऐसे नेता जो अपने आप को बाबा साहब Ambedkar का अनुयायी, भक्त, उनका अथॉरिटी, पता नहीं क्या क्या बनाते हैं। और ये जितने पीएचडी करने वाले लोग हैं ना डॉक्टर Ambedkar पे, ये अव्वल दर्जे के हैं, अव्वल दर्जे के। ये कोई इस बात को नहीं कहता कि डॉक्टर Ambedkar ने जो कहा था कि ऑर्गेनाइज होना और एक जगह रहना है, कोई इस पे पीएचडी नहीं करता। ये ऐसी ऐसी बातों पे पीएचडी करते हैं जिनसे हमारे अधिकार जाते हैं, आते नहीं हैं, और डॉक्टरेट लिखवा लेते हैं। इतने सारे डॉक्टरेट होने के बाद भी मरीज मरता जा रहा है, मरीज मरता जा रहा है। कौन सा मरीज? डॉक्टर Ambedkar का संविधान, डॉक्टर Ambedkar के अधिकार, डॉक्टर Ambedkar की चीज़ें, और बेहोश होकर पीएचडी कर रहे हैं। एक लाइन, एक, एक ऐसा समझ सिस्टम बना हुआ है कि तेरी दो पीएचडी, मेरी तीन पीएचडी, मेरी चार पीएचडी, और मैंने फिलोसफी में ये कर लिया और मैंने डॉक्टर Ambedkar ये किया। और डॉक्टर Ambedkar के जितने लाए हुए अधिकार थे सारे जा रहे, कोई ध्यान ही नहीं है। भाड़ में जाए डॉक्टर Ambedkar के अधिकार। इसलिए बोलता हूँ मरण दिन मना रहे हैं, मरण दिन। एक वीडियो बनाया था नागपुर के नालायक, बुरा लगा नागपुर के लायक लोगों को, हमको नालायक बोल दिया। हम तो अग्रणी लोग हैं, अग्रणी, बाबा साहब के वंशज, बाबा साहब का हम पूरा सिस्टम चलाने वाले लोग। अरे हमको एक यहाँ नॉर्थ इंडिया का आदमी तीन ना तेरे में जो कुछ नहीं जानता और वो हमको वीडियो बना के कहता नागपुर के नालायक, तो बुरा लगा। मैं तो उसका पार्ट टू भी बना रहा था, थ्री बना रहा था, पर हमारे साथियों ने कहा ज़्यादा बुरा लगेगा, रहने दो, हमको जोड़ने का काम करना है। तो जोड़ने का ठेका नागपुर के लोगों ने लिया, जोड़ने का ठेका महाराष्ट्र के लोगों लोगों ने लिया, जोड़ने का ठेका उन लोगों ने लिया जो डॉक्टर Ambedkar के नाम पर नेतागिरी करते हैं। तो जुड़ क्यों नहीं रहे? इस सवाल का जवाब देना चाहिए ना। इस सवाल को बता के देना चाहिए कि सत्तर साल में अधिकार चले कैसे गए। अगर बाबा साहब के इतने ही अनुयायी हो, बाबा साहब के इतने ही जानकार हो, बाबा साहब पे इतना ही पीएचडी किया है, बाबा साहब को इतने ही जानते हो और बाबा साहब के लिए इतना ही मरते हो और बाबा साहब के लिए इतना ही सब कुछ करते हो, तो बाबा साहब की जो लाई हुई चीजें हैं, अधिकार हैं, वो जाते क्यों हैं? इसको नहीं बोलता कोई भी, इसको नहीं कहता कोई भी। फोटो खिंचवाने की लाइन लगी पड़ी है। ऐसे ऐसे फोटो आते हैं माला पहनाते हुए, सौ फुट की बाबा साहब की मूर्ति और दस फुट की मूर्ति और बीस फुट की मूर्ति और पाँच फुट की मूर्ति, और कहीं कोई क्रेन पे चढ़ के कहीं किस पे लाखों मूर्तियां हैं और लाखों टुकड़े भी हैं।
जिस महापुरुष ने पूरी जिंदगी ऑर्गेनाइज करने के लिए कहा, जिसकी नाम पे सारे इकट्ठे चंदा खाते हैं, उसी के संविधान, उसी के अधिकार, उसी की सारी वस्तुएं आंखों के सामने जा रही हैं। अंधे होके मर्द दिन मनाते हैं, कोई समझने को तैयार नहीं है। तीन महीने की बात और है बस। कितने दिनों से चिल्ला रहे हैं संविधान जा रहा है, संविधान जा रहा है, इस बार इस बार बच जाओ, पर इकट्ठा नहीं हुआ कोई भी। चुनावों की डेट भी आ गई पर राजनीतिक पार्टी इकट्ठी नहीं हुई। हर साल हर साल धमका प्रबुद्ध का कार्यक्रम होता है पर भिक्खु इकट्ठे नहीं होते। हर साल हर साल लड़के टूट जाते हैं बाबा साहब का नाम लेते लेते, पर इकट्ठे नहीं होते। ये सरकारी कर्मचारियों के हजारों लाखों संगठन हैं, ये बाबा साहब का पूरा मनाएंगे। चौदह अप्रैल के बाद जो संडे पड़ेगा उस दिन मनाएंगे, उसके बाद जो संडे पड़ेगा उस दिन मनाएंगे, उसके बाद जो संडे पड़ेगा उस दिन मनाएंगे। तीन तीन संडे मनाते हैं। और ये क्या कहते हैं, बाबा साहब का जन्मदिन दुनिया में सबसे लंबा बनता है। और ये कोई नहीं कहते कि बाबा साहब के लाए हुए अधिकार हमारे जैसे लोगों की वजह से चले गए। अरे अगर जन्मदिन मनाते हो तो अधिकार बढ़ने चाहिए, अधिकार घट क्यों रहे हैं? पर जन्मदिन मनाने वालों को अधिकारों से कोई लेना देना नहीं है। कोई भी हो, चाहे वो डॉक्टर भीमराव Ambedkar के वंशज हों, चाहे उनके भक्त हों, चाहे उनका कोई भी हो, कोई सुनने को तैयार नहीं है, कोई मानने को तैयार नहीं है कि हमको इकट्ठा होना चाहिए और उनकी बात माननी चाहिए। इसलिए बोलता हूं कि उनके भक्त ही उनका मरण मना रहे हैं। बुरा लगेगा, लगना चाहिए, पर सच है और सच को आंख में आंख डाल के कहना चाहिए कि तुमने हमारे डॉक्टर Ambedkar को मारा है और तुम जन्मदिन नहीं मनाते, तुम उनका मरण दिन मनाते हो, मरण दिन। जब तक कहोगे नहीं बात जाएगी नहीं। बहुत मोटी खाल हो चुकी है, बहुत मोटी खाल हो चुकी है, इतनी मोटी खाल हो चुकी है कि गालियों का असर नहीं होता। गालियां सर के ऊपर से जाती हैं, इनको पचाना सीख गए गाली। तो समस्या बहुत बड़ी हो गई है। जब डॉक्टर Ambedkar के भक्तों और अनुयायियों को गालियां भी हजम हो जाएं तो हमारे पतन का कारण है। छड़ी से मारा करते थे डॉक्टर Ambedkar, जूतों से मारना चाहिए था, तब समझ में आता। किसी और का महापुरुष होता, किसी और का डॉक्टर Ambedkar होता तो आज दुनिया का सूरज होता, लोग कहते हैं। पर अपने ही अधिकारों गवा दिया और फोटो लेके घूम रहे हैं। अरे डॉक्टर Ambedkar फोटो में नहीं है, डॉक्टर Ambedkar अधिकारों में है, डॉक्टर Ambedkar संविधान में है, डॉक्टर Ambedkar उस समता में, उस गरिमा में, उस वो जो तुम प्रियम्बल पढ़ते हो उसके अंदर हैं। जब वो रहेगा नहीं तो डॉक्टर Ambedkar कहाँ रहेंगे? लगाते रहना मूर्ति और चबाते रहना, ये भी खत्म हो जाएगा। पर समझने को तैयार नहीं है। जन्मदिन मनाएंगे पर अधिकार चले जाए उसकी चिंता नहीं। जो बाप कमा के लाया वो सारी दौलत चली गई, पर बाप का फोटो लगा के शान से बैठे माला पहना के और डीजे पे डांस करेंगे। अकल का बैंड बज चुका है, अकल है ही नहीं, और नेताओं की तो खास तौर से नहीं है। इसलिए समण संघ एक एक कदम को बहुत अच्छी तरह से जानता है और कर रहा है। पूरे भारत में इस बात को कहने के लिए समण संघ के अलावा कोई है भी नहीं, कोई कहता भी नहीं इस बात को। डरते हैं लोग, हम क्यों बुरा बने, हम क्यों बुरा बने, हम क्यों बुरा बने। अरे मत बुरो बना, पर सच बात तो कहो। तुम्हारे अधिकार जा रहे हैं, तुम्हारे बच्चों के अधिकार जा रहे हैं। अगर तुम बुरा नहीं बनोगे तो सही बात को सही नहीं कहोगे तो फिर ये क्यों कहते हो कि संविधान चला गया और सब कुछ अधिकार चले गए? तो जाएंगे।
बुरे को बुरा कहना सीखोगे नहीं तो अच्छाई तो रुकेगी नहीं, वो तो जाएगी साथ में, तो गई, तो देखते रहो। इसीलिए यहाँ 14 अप्रैल को सब लोग बाबा साहब का फिर मरण दिन मनाएंगे, पर हम नहीं मनाएंगे, हम कुछ और तरीके से करेंगे। हमारा काम है जुड़ने और जोड़ने का। हम अपने इस महापुरुष के नाम से पूरे महीने, डेढ़ महीने और पूरी जिंदगी मिशन चलाएंगे जुड़ने जोड़ने का। तो क्या करेंगे हम? हमने छोटे-छोटे बैज बनवाने हैं, हमने बाबा साहब Ambedkar के पोस्टर बनवाने हैं, उस पर लिखना है जुड़ेंगे जीतेंगे, जिद्द जुड़ने की, जो जुड़े हैं वो जीते हैं। मैं समण हूँ, डॉक्टर Ambedkar के फोटो के नीचे लिखवाएंगे मैं समण हूँ, उसमें नीचे लिखवाएंगे डॉक्टर Ambedkar का नाम, जैसा हमारा पोस्टर होता है, वी लिखवाएंगे, ज्वाइन SAMAN SANGH, उसको बांटेंगे। उस दिन हम अपने सीने पर लगा के घूमेंगे, उसको लोगों से कहेंगे भाई एक हो जाओ, अगर एक नहीं होगे तो मारे जाओगे और कोई बचाने वाला आएगा नहीं। यही डॉक्टर Ambedkar ने कहा था, यही हमारे समण संत ने कहा था, यही हमारे जो विश्व रत्न है उन्होंने कहा था। इस बात को हम कहेंगे, हम हर आदमी व्यक्ति के पास जाएंगे, हर जगह जाके कहेंगे कि ये लो एक बिल्ला, इस बैज को अपने सीने पर लगाओ पिन से, जैसा हम लगाते हैं। ऐसे बैज हम चाहे हाथ से लिखें, चाहे पोस्टर से लिखें, बनवाएं, पर हर व्यक्ति को कहेंगे कि मैं समण हूँ, डॉक्टर Ambedkar समण हैं, आप समण हो, इसी बात को सीख लो कि हम समण हैं और हमको इकट्ठा होना चाहिए। और हम हर व्यक्ति से कहेंगे कि एक शहर, एक महापुरुष और एक ही कार्यक्रम होना चाहिए, तो तो कार्यक्रम है, वरना तो मरण दिन है, जन्मदिन नहीं है। जन्मदिन तो एक ही होगा एक शहर में, दूसरे दिन दूसरा हो चल जाएगा, पर उस दिन 14 अप्रैल को एक ही होगा। रोज मनाओ कोई दिक्कत नहीं है, पर शहर में एक होगा बड़ा। उसके बाद अगले दिन तुम पूरे घर में मनाओ, पूरे मोहल्ले मनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, पूरे साल मनाओ, बहुत अच्छा है, पर 14 अप्रैल को एक शहर में एक ही होगा। अगर 14 अप्रैल को एक शहर में एक जन्मदिन नहीं होगा तो हमारे टुकड़े घोषित होते हैं, टुकड़े, और ये टुकड़े हमें नुकसान करते हैं और इसका नुकसान हमें पूरे साल मिलता है। पूरे साल लोगों को ये पता रहता है कि ये अलग-अलग है, हमारी पिटाइयाँ होती हैं अलग-अलग, अलग-अलग मोहल्ले में, और हम सिर्फ इसलिए क्योंकि हमने अलग-अलग मनाया तो हमारे झगड़े व्यवस्था चलती रहती है, उससे हमें दिक्कत होती है। इसलिए हमें दिन रात सारे संगी, यहाँ 169 संगी हैं, उनको ये प्रचार प्रसार करते रहना चाहिए और अभी से इसका प्रचार प्रसार करते रहना चाहिए कि एक शहर में एक महापुरुष की एक ही जयंती मनेगी, हम दूसरी में जाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हैं। और जो लोग नहीं मानते हैं उनको कड़े शब्दों में बोलना चाहिए, खूब कड़े शब्दों में। अगर गाली का भी इस्तेमाल करना पड़े तो कर लेना, क्योंकि अगर बच्चे बचाने के लिए कुछ करना पड़े तो करना चाहिए, उसमें बुरा मानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि काम गलत करोगे तो गालियां खाओगे, काम सही करोगे तो लोग प्रशंसा करेंगे। और अगर आप ये सोचो कि गलत काम कर रहे हो और आप कहो भी कुछ नहीं, तो फिर आप अच्छे परिणाम को भूल जाना।
छोटा बच्चा होता है, छोटा बच्चा जब पैदा होता है वो ना समझ होता है, उसे पता नहीं क्या करना है क्या नहीं, पर माँ को पता है कि दूध पिलाना है। अगर दूध नहीं पिएगा तो बड़ा नहीं होगा, और बड़ा नहीं होगा तो बलिष्ठ नहीं होगा, तो इसके पैदा होने का फ़ायदा क्या है। तो माँ उसको प्यार से दूध पिलाती है, कभी उसमें इलायची डालती है, कभी उसके अंदर लौंग डालती है, कभी उसके अंदर मीठा डालती है, कभी शहद डालती है, कभी उसके अंदर केसर डालती है, कभी किशमिश डालती है, कभी उसको घोट कर पिलाती है, कभी आम डालती है। पी ले पी ले पी ले पी जा, और फिर भी ना पिए तो कान पे दो मारती है खींच के। खुद पैदा किया उसने, खुद अपना कलेजे से ज़्यादा टुकड़ा है उसका, नौ महीने पेट में रखा, कितना दर्द से, दो सौ सारी हड्डियां चटकती हैं जब वो पैदा होता है, तो मर मर के पैदा करती है महिला बच्चे को, और उसको चांटा मारती है और ढंग से मारती है। क्यों मारती है? क्योंकि वो जानती है कि अगर दूध नहीं पिएगा तो इसके जन्म होने का फायदा क्या है। ठीक वही स्थिति है, ठीक वही स्थिति है। अगर नेताओं को कस के नहीं मारा आपने, केसा नेताओं को कस के नहीं सुनाया आपने, तो संविधान के होने का कोई फायदा नहीं, तो अधिकारों का कोई फायदा नहीं, वो तो गए। तो आपका नेता अगर आपकी नहीं सुनता है तो कैडे पढ़ के बोलना है। अगर अधिकार चाहिए, संविधान चाहिए, स्वाभिमान चाहिए, सब चीज़ चाहिए, डॉक्टर Ambedkar लेके आए तो तो जयंती है। और अगर आपको ये सब नहीं चाहिए तो आप नाटक में शामिल हो जाइए, सौ दो सौ पाँच सौ की पर्ची कटवाइए या मत कटवाइए, पूरी सब्जी खाइए, एक दो जयकारा लगाइए, अपने घर आ जाइए, रात को सो जाइए, हमने बाबा साहब का बहुत बड़ा काम कर दिया, बात खत्म हो गई। जो हर साल करते हो वो करो। इसलिए जब हम लोगों को ये जगाते हैं और कहते हैं और पूछते हैं, उनसे प्रश्न करते हैं, तो लोग कहते हैं समण संघ वाले गालियाँ बकते हैं। अभी आगरे में जो धर्म प्रकाश भारती हैं उनको मैंने फ़ोन किया, वो 2007 से कोई संगठन चला रहे हैं राष्ट्रीय बौद्ध महा महासभा के नाम से। मैंने एक दिन पूछा उनके, एक बादल सिंह है उनसे, भाई आप बौद्ध का काम तो कर नहीं रहे हो, थोड़ा बहुत बुद्ध के बारे में तो मैं भी जानता हूँ, आपके भाषण और स्पीच तो बुद्ध की नहीं है, ये तो पॉलिटिक्स की है। कह रहे जी जो लोगों को पसंद है फिर हम तो वही देते हैं। और मैंने कहा नाम बदल लो भैया इसका, राष्ट्रीय बौद्ध महासभा क्यों रखा है? हमने कहा भाई साथ साथ मिलकर काम करते हैं। दिल्ली बुलाया आए नहीं, हमने कहा हम आते हैं, हमको बुलाया नहीं। हम कहा भाई आगरे कार्यक्रम लगाए हम आते हैं, तो मना कर दिया। फिर कार्यक्रम लगाया दोबारा अभी, तो कार्यक्रम में मैंने कहा भाई सोलह का कार्यक्रम, सत्रह का कार्यक्रम हमने दो दिन का रखा है, सोलह को हम आपसे मिलेंगे। पहले तो कह दिया ठीक है आ जाइए, पर वहाँ जाके फ़ोन नहीं उठाया। उनके एक सेक्रेटरी से हमने कहा भैया फ़ोन लगाओ, आ रहे हैं हम। बोले जी मैं सुबह छः बजे आऊँगा, तो सुबह छः बजे पहुँच गए हम। वहाँ हमने पूछा क्या कार्यक्रम है क्या नहीं। उनके सिखाने वाले आ गए, वो कहने लगे जी, हमने पूछा भैया कैसे कर रहे हो, क्या करोगे, बिना इकट्ठे हुए कुछ हो सकता नहीं हो सकता है।
मतलब बात नहीं शुरू की उन्होंने। उन्होंने कहा जी आप तो बड़ा बदतमीजी से बोलते हैं। अरे भैया इकट्ठे होने की बात बोलते हैं, बदतमीजी से कहाँ बोलते हैं, लगती है बदतमीजी। आपने फलाने आदमी को ऐसा कहा, अरे भैया वो तो बाबा साहब के गद्दार हैं, वो तो अलग अलग संगठन चलाते हैं, वो तो हर साल संगठन तोड़ते हैं, तो गद्दार नहीं है क्या? क्या बाबा साहब के हितैषी हैं? क्या बाबा साहब के अनुयायी हैं? क्या बाबा साहब ने टूटने के लिए कहा है? तो गद्दार को गद्दार नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे कि बाबा साहब का बहुत बड़ा आदमी है, तो हमको क्या उससे रजिस्ट्री करानी है, हमें क्या उससे वोट लेनी है, जो हम सही को सही ना बोलें? आप बोल कैसे रहे जी? अरे भाई आपको तो आप ही कह रहा हूं ना, आपको तो कुछ नहीं कहा, जिसने बाबा साहब का नुकसान किया उसको बोला है आप इकट्ठे हो जाओ ना। बाबा साहब ने कहा इकट्ठा होने के लिए, इकट्ठे होने की बात नहीं करी, बातों को बदल के जी आप बोलते कैसे हैं? अरे बोल तो मैं ठीक ही रहा हूं, लगता कड़वा है तो मैं क्या करूं भाई। मैंने आपको आप कहा, आपको बार बार आप कह के बोल रहा हूं, पर आप कह रहे हैं कि आपने उसको ऐसा क्यों कहा, उसको ऐसा क्यों कहा। अरे भाई जो संगठन को तोड़ता है उसकी इज्जत नहीं होती, और जो अलग अलग संगठनों में रहता है उसकी इज्जत नहीं होती। ज़्यादा बड़ी बात नहीं कहता, दस पंद्रह साल के बाद में लठ लेके लोग पीछे घूमेंगे, लिख लो इसको। अगर लठ लेके लोग ना पीछे, क्योंकि लोगों को समझ में आ जाएगा कि दुश्मन बमड़ नहीं है, दुश्मन उनतीस लाख संगठन है, दुश्मन छोटे छोटे संगठन हैं जो हमको हमको इकट्ठा नहीं होने दे रहे हैं और रोक रहे हैं। ये समझ में आएगा लोगों को जब लोगों के मुंह से रोटी चली जाएगी, उनकी एजुकेशन पढ़ाई वढ़ाई सब सब खत्म हो जाएगी। तो अभी नहीं समझ में आ रहा तो लठ लेके पीछे को यही मारेंगे तुम्हें। और नहीं पिटना चाहते हो तो इकट्ठे हो जाओ, अभी भी इकट्ठे हो जाओ तो बच जाओगे। तो उनको लगता है कि नहीं क्रांति करेंगे तो हम ही करेंगे। अरे भाई तुम कैसे क्रांति करोगे, आओ बैठ के बात कर लेते हैं। ये उनतीस लाख संगठन है, हर संगठन यही कहता है वो क्रांति करेगा। अच्छी बात है कोई क्रांति कर ले, हम तो तैयार बैठे हुए हैं कि कोई करे, हमें कुछ ना करना पड़े, पर कैसे करोगे बताओ तो सही। तुम साथ बैठते नहीं, साथ बैठ के चाय नहीं पीते भी बाबा साहब का जन्मदिन आ रहा है तुम उसमें भी अलग अलग कराओगे, बाबा साहब का मरण दिन आ रहा है तब भी अलग बैठोगे, साहब Kanshiram जी का बर्थडे आता है तो साहब के जितने चेले हैं वो सब अलग अलग काम करते हैं। भाई कैसे करोगे तुम बताओ ना। तुम्हारी राजनीतिक पार्टी अलग अलग एक दूसरे को जूता उठा के पीछे पीछे घूम रही है, तुम सब एक दूसरे को लठ लेके घूम रहे हो। अब तुम्हारे ठुड्डी में हाथ डालते रहे, तुम्हें माला पहनाते रहे, तुम्हारी लल्लू चप्पो करते रहे, तुम्हें चमचागिरी करते रहे, तुमको अच्छा अच्छा कहते रहे क्या जब तुम काम खराब करते हो तो? बोला कुछ नहीं, पर उसके साथ जो चार पांच लोग खड़े थे जो उसके चेले चपाटे, उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक कर रहे हो आप तो, ये तो हमने सोचा नहीं कि हमारा नुकसान तो यही लोग कर रहे हैं। अब वो चेले चपाटे वो सारी बात उन्होंने मेरी हाँ करी, वो जो उनका नेता था वो सनक गया, कह रहा जी हमको गाली बक दे। भाई गाली नहीं बका है, सिर्फ ये कहा है कि इकट्ठे नहीं हो रहे हो, बाबा साहब से गद्दारी कर रहे हो, बाबा साहब गद्दार हो, और इकट्ठे हो जाओ तो हम तो कहेंगे भैया तुम बाबा साहब के अनुयायी हो। अच्छा काम करोगे तो सर पे बैठाएंगे, और अगर अच्छा काम नहीं करोगे तो जूतों में रखेंगे, ये बात तय है। अब हमारे पास में लांग लपेट नहीं है, हमारे पास में किसी भी हालत में मीठे शब्द झूठे काम के लिए नहीं है। अच्छा काम करोगे सर पे बैठाएंगे, बताओ क्या चाहिए। सबको कहा, बहुत पहले कहा था तुम इकट्ठे होकर बताओ कितना फंड चाहिए।
एक जगह इकट्ठा होकर फंड लो, सारी ताकत लो एक जगह पर इकट्ठे होके आओ। कब से बोल रहे हैं? 2020 से बोले, 2019 में बोले, 2018 में बोले, कब से बोल रहे हैं? 2000 से 2001 से बोले, इकट्ठे होके आओ, इकट्ठे होके बताओ क्या चाहिए, सेंट्रलाइज सिस्टम लेके आओ। पर तुम सोचते नहीं, देखते नहीं, आज वो दिन आ गया है कि कब्र में पड़े हुए हैं हम, बस ऊपर से मिट्टी गिरनी बाकी है, 2-3 महीने बाद मिट्टी भी पल जाएगी। तो क्या करें तुम्हारा, क्या नहीं करना चाहिए? यहाँ जो 168 हमारे लोग सुन रहे हैं वो सोच लें और समझ लें कि संघ में वो ताकत है कि संघ अच्छे अच्छे को ठीक कर सकता है और संघ कभी खाली हाथ नहीं जाता। पर काम करना पड़ेगा, और काम कुछ नहीं है, काम है सही बात को सही कहना और पूरे दिन ये कहना कि मैं समण हूँ और आप भी समण हो और बाबा साहब भी समण हैं और साहब Kanshiram भी समण हैं, तो सारे समणों को एक होना है। नेतागिरी तुम ही करना भाई, तुम ही हमारे नेता रहोगे, हमारे समण संघ में नेता बनने का कॉलम ही नहीं है। हम तुम्हें नेता मानेंगे पर इकट्ठे होके आओ, हम तुम्हें ही बॉस मानेंगे पर इकट्ठे होके आओ, तुम ही व्यापार करो हम तुमसे ही खरीदेंगे पर इकट्ठे होके आओ, तुम ही सारे काम करना, हम तुम्हें ही मानेंगे, गुरु भी तुम्हें मानेंगे, भक्ति तुम्हें मानेंगे, सब मानेंगे पर इकट्ठे होके आओ। भिक्खु और भंते भी तुम्हें ही मानेंगे, हम तो बुद्ध भी मान लेंगे, तुम इकट्ठे होके आओ। बस इतना सा तो काम करना है और इस काम के लिए हम सबको ताकत के साथ में लगना पड़ेगा। तो कुछ पैसा भी खर्च करना पड़ेगा। जब 14 अप्रैल आती है तो 14 अप्रैल अगर इकट्ठे करने का दिन है हमारा, तो आपके जो बैज बनेंगे, जो बिल्ले बनेंगे, जो पोस्टर बनेंगे, जो आप जगह जगह बांटोगे तो पैसे से आएंगे। तो जो पैसा चंदे बंदे में देते हो उसके बिल्ले बैज पोस्टर खरीद देना। छोटा छोटा बैज लगाना है सबको। सो एक तरफ बाबा साहब का फोटो होगा, उस पर लिखा होगा मैं समण हूँ, और दूसरी तरफ हमारा जो वी है वो होगा और उस पर आपका फ़ोन नंबर लिखा होगा और समण संघ लिखा होगा। बस ये 5 चीज़ हैं। बिल्ला होगा छोटे साइज का जो हम लगाते हैं, एक तरफ वी लिखा होगा, एक तरफ बाबा साहब Ambedkar होंगे, बाबा साहब Ambedkar के साथ में लिखा होगा मैं समण हूँ, वी की तरफ लिखा होगा समण संघ, और एक फ़ोन नंबर होगा आपका। आप अपना नहीं देना चाहो तो किसी का भी दे देना जो कांटेक्ट कर सके। और ये पिन के साथ में बिल्ले आपने हर एक व्यक्ति ने 100, 200, 300, 400 बिल्ले हर व्यक्ति के लगाना है और सबको जय भीम करनी है, संघ नमामि करनी है, इसी तरह से मनाना है। और कान में ये कहना है भैया एक हो जाओ, भैया एक हो जाओ। और किसी को ये नहीं कहना है कि समण संघ में आना है, बस उनको याद दिलाना है कि मैं समण हूँ और आप भी समण हो, मैं समण हूँ और आप भी समण हो। क्योंकि जब हम किसी को कहते हैं कि समण संघ में आना है तो लोग सोचते हैं कि अपने संगठन में बुला रहे हैं। हम नहीं बुला रहे भाई, आप समण संघ में सिर्फ इतना ही कहो कि मैं समण हूँ, आप जो चाहे जहाँ चाहे वो हो, पर आइडेंटिटी अपनी बता दो हमें कि आप समण हो या आप बमण हो। अगर आप समण हो तो हमारा काम हो गया। बस हमें तो ये प्रचार करना है कि मैं समण हूँ, डॉक्टर Ambedkar समण हैं, साहब Kanshiram पीर फकीर समण संत समण हैं, बुद्ध समण हैं, ज्योतिबा फूले समण हैं, बाबा गाड के समण हैं, जितने भी हमारे महापुरुष हैं वो समण हैं। आप भी समण हो, मैं भी समण हूँ, बच्चे भी समण हैं, हमारा समणों का पूरा खानदान है, हम समण ही समण हैं, समण के अतिरिक्त हम कुछ भी नहीं हैं।
ये कहना है बस, ये चमत्कारी मंत्र है, ये चमत्कारी शब्द है। अगर हम दो तीन साल में इसको खींच गए हज़ार दिन के अंदर, दुनिया की कोई ताकत नहीं जो समण संघ को हरा दे, और सदियों तक नहीं हरा सकते, सदियों तक। सिर्फ एक शब्द मैं समण हूँ, ये लोगों के दिमाग में अगर चला गया और इसका जयंती में हमने पूरी ताकत से लोगों को अपना पैसा लगा के उनके, उनके सीने पे बिल्ला लगा दिया, तो गारंटी है कि आप उतना बढ़ जाओगे जितना आप सोच नहीं सकते हो। क्योंकि संघ में वो ताकत होती है कि अगर आप संघ को दो से गुणा करोगे तो बीस से गुणा के रिजल्ट आते हैं। ये हमने देखा है और ये महसूस किया है हमने कि बुलाते पाँच सौ को और आ जाते पाँच हज़ार हैं। ये चमत्कार पहले कभी हमने ज़िंदगी में देखा नहीं, हम भी आप ही तरह अनुभव कर रहे हैं। इसलिए लग जाइए काम पे। बाबा साहब का जन्मदिन है, बहुत बड़ा जन्मदिन होता है, उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। जो लोग मरण दिन मनाते हैं उन पर लानत भेजिए, पर हमें जन्मदिन मनाना है, लोगों को इकट्ठा करना है। हमारे बाबा साहब हैं और हमें ये काम पूरे महीने करना है और लगातार करना है। मेरी किसी बात से अगर किसी को कुछ बुरा लगा हो तो मैं संघ से और उससे माफ़ी चाहता हूँ। कड़वा थोड़ा बोलना पड़ेगा, बिना मीठ कड़वे के बात बनती नहीं। मीठा मीठा खा के सबको शुगर हो गई है। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।